Hi everyone, this is Neha. Welcome back to the channel. Hope you all are doing great. तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to cover economics in gap, कि ये जो हमारा कल से लेकर 23rd ऑफ फरवरी से लेकर 17th ऑफ मार्च तक का गैप है, इस गैप के अंदर हमें किस तरह से इको प्रिपेयर करनी है, क्या हमारी स्ट्रैटेजी रहने वाली है, proper day wise time table मैं आपको देने वाली हूँ। बताऊंगी कि किस दिन आपको इको का कौन सा चैप्टर करना है, मॉर्निंग में करना है, नून के अंदर करना है, कब आपको मैथ्स प्रिपेयर करनी है, कब आपको Physical Education पढ़नी है। तो एक प्रॉपर Time Table मैं आपको आज की वीडियो के अंदर देने वाली हूं। तो देखो, सबसे पहली बात तो ये जो Time Table है बहुत ही शानदार है, एक बहुत ही मस्त आपको गैप मिला है प्रॉपर 24 डेज का। इस गैप के अंदर आप इको भी अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो, मैथ्स वाले मैथ्स अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं, Physical Education वाले Physical Education अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। तो देखो, आज आप इंग्लिश का पेपर देकर आ गए, आज मेरी तरफ से कुछ मत करो, आज सिर्फ रेस्ट करो, अपने दिमाग को थोड़ा सा सुकून दो। कल से हम लोग हमारा पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो देखो, अब हमारे पास में दो तरह के बच्चे हैं। एक वो बच्चे हैं जिनका नाइन्थ को Mathematics का एग्जाम है, दूसरे वो बच्चे हैं जिनका ट्वेल्थ को Physical Education का एग्जाम है। तो इस वीडियो के अंदर मैं दोनों का Time Table देने वाली हूँ, वीडियो को एंड तक देखना। देखो, सबसे पहली बात तो 29 फरवरी तक का जो Time Table है इस मंथ के एंड तक का, वो दोनों कैटेगरीज, दोनों ग्रुप्स के लिए सेम है, चाहे पीई वाले हो चाहे मैथ्स वाले हो। बात करें, डिस्कस करते हैं। देखो, कल से हमें शुरुआत करनी है, आज आप आराम से रेस्ट करोगे। स्टिल बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्हें लगता है कि यार आज भी शाम को कुछ पढ़ लेना चाहिए। तो देखो, आज पढ़ना चाहते हो तो आज मैं सजेस्ट करूंगी कि मैक्रो का फॉरेन एक्सचेंज रेट चैप्टर पढ़ लेना। पढ़ना मत, बहुत ज्यादा जोर मत डालना दिमाग पर। फॉरेन एक्सचेंज रेट के लिए सिर्फ वन शॉट्स देख लो या फिर वीडियोस वगैरह देख लो, काम बन जाएगा। और मन करता है साथ में आप गवर्नमेंट बजट पढ़ सकते हो, गवर्नमेंट बजट सीधे आपको 6 नंबर देगा। बाकी मेरी तरफ से आज आप आराम से रेस्ट कर सकते हो, कल से हम लोग शुरुआत करते हैं। तो देखो, कल क्या करना है, दोनों के लिए है, मैथ्स वालों के लिए भी है, Physical Education वालों के लिए भी है। 29th तक हमारा Time Table सेम चलेगा। तो कल आपको सुबह Indian Eco का एक चैप्टर करना है, chapter number 1, Indian economy on the eve of independence. अब देखो, यहाँ पर मैं जो आपको चैप्टर बोल रही हूँ, चैप्टर नंबर 1 करना है, 2 करना है, ये मैं मेरी प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग बता रही हूँ, जिस तरह से मैंने चैप्टर्स को डिवाइड करा है। एनसीईआरटी का भी मैं बता दूंगी। तो देखो, Indian Eco का chapter number 1, Indian economy on the eve of independence, इसके लिए आप चाहो, अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ रखा तो आप मेरी डिटेल्ड वन शॉट देख सकते हो। आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर डिटेल्ड प्लेलिस्ट का लिंक भी मिलेगा।
आप अगर छोटी वीडियो से पढ़ना चाहते हो, पहले आपको डिटेल वाला आपने पढ़ रखा है, तो आपको 10 डे स्ट्रैटेजी वाली प्लेलिस्ट, 12 डे स्ट्रैटेजी वाली प्लेलिस्ट भी मिलेगी, जिसके अंदर हम लोगों ने हर चैप्टर को 30 टू 40 मिनट्स के अंदर कवर करा है। तो सुबह हो जाएगा चैप्टर नंबर 1। जैसे ही आप चैप्टर देखते हो, डिटेल्ड वन शॉट से प्रिपेयर करते हो, उसके तुरंत बाद में आपको एमसीक्यू सॉल्व करने हैं। तो एमसीक्यूज के लिए सेपरेट प्लेलिस्ट है, वहां पर सारी चीजें सीक्वेंस में अरेंज है, साथ साथ में उस चैप्टर के एमसीक्यूज प्रिपेयर कर लो। चैप्टर नंबर 1 कंप्लीट हो गया। अब दिन के अंदर आपको क्या प्रिपेयर करना है, Indian Eco का चैप्टर नंबर 2, मेरी प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग मैं बता रही हूँ, economic system and common goals of 5 year plans. इस चैप्टर का डिटेल्ड वन शॉट छोटा सा है, 45 मिनट्स का ये चैप्टर है। चैप्टर करो, साथ साथ में चैप्टर के एमसीक्यूज कंप्लीट कर लो, क्योंकि एमसीक्यूज के अंदर मैंने मेक श्योर करा है कि एनसीईआरटी पूरी कवर हो। हो गया अच्छे से तैयार। अब ये जो नेक्स्ट स्टेप है ये उन बच्चों के लिए है जो 80 ऑन 80 लेकर आना चाहते हैं। अगर आपको चाहिए ठीक है यार 80 में से 75 आ जाए, 70 से ऊपर आ जाए, 75 आ जाए, तो फिर आप वन शॉट से प्रिपेयर कर लो, साथ साथ में एमसीक्यूज वाली प्लेलिस्ट फॉलो कर लो, वो काम आराम से हो जाएगा, 75 ला सकते हो। If you want to get 80 on 80 तो जरूरी है Indian Eco के लिए, मैक्रो के लिए नहीं, कि आप साथ साथ में एनसीईआरटी की रीडिंग करो, एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर 1 रीड कर लो, और आपके पास में जो भी रेफरेंस बुक है, चाहे टी आर जैन है, संदीप गर्ग है, उसके बैक क्वेश्चंस भी लगा लो। चैप्टर नंबर 1 एनसीईआरटी का मेरा चैप्टर नंबर 1 और 2 है। समझ में आ गया कल का पूरा प्लान। अब ट्वेंटी फोर्थ को परसों आपको क्या करना है, सुबह सुबह आपको करना है Indian Eco का चैप्टर नंबर 3। चैप्टर नंबर 3 है हमारा इंडियन इकोनॉमी 1950 से लेकर 1990 तक का। साथ साथ में आपको एमसीक्यूज लगाने हैं, पहले कुछ नहीं पढ़ रखा डिटेल प्लेलिस्ट से पढ़ना, अगर पहले पढ़ रखा है तो 10 डे स्ट्रैटेजी वाली प्लेलिस्ट से पढ़ सकते हो। अच्छा स्कोर करना है, साथ साथ में एनसीईआरटी की रीडिंग लगा लेना। यह है एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर 1। मेरा चैप्टर नंबर 1 और 2 एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर 1 है, मेरा चैप्टर नंबर 3 एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर 2 है। साथ में जो भी रेफरेंस बुक है उसके बैक क्वेश्चंस आपको करके नहीं देखने, सिर्फ बैक क्वेश्चंस की रीडिंग कर लेना, आइडिया लग जाएगा एग्जाम में क्वेश्चन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस तरह से आपको आंसर्स अटेम्प्ट करने हैं, एमसीक्यू वगैरह देख लेना। इवनिंग के अंदर आपको करना है chapter number 4 economic reform since 1991, new economic policy वाला चैप्टर। साथ साथ में एमसीक्यूज करने, बार बार बोलने वाली बात नहीं है, बहुत ही अच्छा स्कोर करना चाहते हो एनसीईआरटी की रीडिंग और बैक क्वेश्चन साथ में कर लेना, अदरवाइज वन शॉट्स और एमसीक्यू से काम बन जाएगा। ट्वेंटी फिफ्थ को आप क्या करोगे, देखो ट्वेंटी फिफ्थ को मैक्रो का chapter number 1 to 4, macro का चैप्टर नंबर 1 टू 4 का मतलब है हमारी जो एनसीईआरटी है उसका चैप्टर नंबर 1 एंड 2। अब मैं अगेन बोल रही हूँ, मैक्रो के लिए आपको एनसीईआरटी रीड करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ वन शॉट्स देख लो, काम बन जाएगा। डिटेल्ड वन शॉट्स देखना, इसमें आपकी मैक्रो की यूनिट 1 नेशनल इनकम पूरी कवर हो जाएगी, 1 टू 4 के डिटेल्ड वन शॉट्स। साथ साथ में मैंने फिफ्थ वीडियो और बनाई है प्लेलिस्ट के अंदर, जिसके अंदर मैंने सारे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कवर करें, वो वाली वीडियो भी देख लेना। तो 5 वीडियोस आपके पास में हो गई, पूरी यूनिट 1 आपकी कवर हो जाएगी। साथ साथ में मैं आपको एमसीक्यूज प्रोवाइड करती जाऊंगी पर्टिकुलर यूनिट के, साथ साथ में एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर लेना, यहाँ आपको एनसीईआरटी रीड करने की जरूरत नहीं है। तो ट्वेंटी फिफ्थ को आपका पूरा का पूरा मैक्रो की यूनिट वन बहुत आराम से कंप्लीट हो सकती है। शाम शाम तक आप यूनिट कंप्लीट कर लोगे बहुत आराम से, फिर से रिविजन करना। अब ट्वेंटी सिक्स को आपको क्या करना है, सुबह के अंदर सबसे पहले ट्वेंटी फिफ्थ को आपने जो मैक्रो के वन टू फोर चैप्टर्स करे हैं, एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर वन और टू, उसे आपको अच्छे से रिवाइज करना है। रिविजन करने के लिए सबसे आप पहले आप फॉर्मूलाज अच्छे से देखोगे। सबसे पहले देखना कि जो भी मेथड है उस मेथड से हम नेशनल इनकम कैसे निकालते हैं, मैंने प्रॉपर स्टेप्स बता रखे हैं, सारे फॉर्मूलाज अच्छे से दिमाग में फिट करो और उसके बाद में बहुत सारे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। आपकी रेफरेंस बुक के अंदर हर मेथड के बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करना। नहीं तो मेरी पिछले साल वाली प्लेलिस्ट में चल जाओ, उसमें आपको बहुत सारे नेशनल इनकम के एक्स्ट्रा क्वेश्चंस मिल जाएंगे। मैं और नई वीडियोस भी बना दूंगी, उनसे आप कर लो। इवनिंग के अंदर आपको करना है मैक्रो का चैप्टर नंबर फाइव एंड सिक्स। मेरी प्लेलिस्ट के हिसाब से बता रही हूँ, चैप्टर नंबर फाइव है मनी, चैप्टर नंबर सिक्स है बैंकिंग। एनसीईआरटी के अंदर ये दोनों एक ही चैप्टर है, chapter number three money and banking एक ही यूनिट है। तो डिटेल लेक्चर्स देख लेना, एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे के, आराम से तीन घंटे में निपटा लोगे। साथ में एमसीक्यूज करने हैं, प्लेलिस्ट के अंदर देखना, एमसीक्यू वाली प्लेलिस्ट में आपको सारे एमसीक्यूज मिलेंगे। और जो भी आपकी रेफरेंस बुक है, बैक क्वेश्चंस एक बार रीडिंग लगाना है, स्पेशली वो क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर बोर्ड एग्जाम्स में पूछे गए हैं, वहां पर मेंशन है सारी चीजें। समझ में आ गया ट्वेंटी सिक्स तक किस किस तरह से पढ़ना है। तो अभी तक हम लोग Indian Eco के chapter number four new economic policy तक निपटा चुके हैं। मैक्रो का हम लोग चैप्टर नंबर सिक्स यानी कि दो यूनिट्स निपटा चुके हैं। समझ में आ गया। आगे बात करते हैं ट्वेंटी सेवेंथ को आपको क्या करना है। तो ट्वेंटी सेवेंथ को सुबह सुबह आपको करना है Indian Eco का चैप्टर ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन, आसान सा चैप्टर है। साथ साथ में एमसीक्यू, देखो वन शॉट देखना और एमसीक्यूज करना ये कंपलसरी है। एनसीईआरटी रीडिंग सिर्फ उन बच्चों के लिए है जो एग्जैक्टली 80 ऑन 80 स्कोर करना चाहते हैं, 75 मार्क्स लेकर आने, तो आप सिर्फ डिटेल्ड वन शॉट देख लो, साथ साथ में मेरे एमसीक्यूज कर लो, एमसीक्यूज से एनसीईआरटी कवर हो रही है। समझ में आ गया। इवनिंग के अंदर करना है आपको Indian Eco का चैप्टर रूरल डेवलपमेंट, वही चैप्टर के साथ साथ में आपको एमसीक्यू सॉल्व करने हैं और एनसीईआरटी रीडिंग। समझ में आ गया। ट्वेंटी एट्थ को आपको मॉर्निंग में करना है मैक्रो का chapter number seven aggregate demand, aggregate supply and related concept. और इस चैप्टर के लिए मैं पहले ही बोल रही हूँ डिटेल वाली वीडियोस देखना, ये जो यूनिट है इसके लिए डिटेल वीडियोस देखना। ये जो थर्टी टू फोर्टी मानी, फोर्टी मिनट्स वाली वीडियो है ये सिर्फ आपके रिविजन के लिए है कि लास्ट मिनट पर आप रिविजन कर सको या फिर दोबारा पढ़ना है तो क्विकली आपने रिविजन कर लिया, तो डिटेल्ड वन शॉट से देखना, उसकी स्पीड इंक्रीज कर लेना। अब देखो ये जो चैप्टर है ये कौन सा है, अगर हम एनसीईआरटी की बात करें तो चैप्टर नंबर फोर है, लेकिन अगर हम रेफरेंस बुक्स की बात करें जैसे मैंने पढ़ाया है तो chapter number seven, chapter number eight, chapter number nine, तीन चैप्टर्स मिलाकर बनता है आपका एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर फोर। समझ में आया? तो चैप्टर नंबर सेवन करना है मेरी प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग, साथ साथ में एमसीक्यू करने हैं, बैक क्वेश्चंस लगाने हैं। अब बैक क्वेश्चंस में थ्योरी वाले क्वेश्चंस नहीं लगाओगे, बैक क्वेश्चंस के अंदर आप न्यूमेरिकल करोगे। इनफैक्ट मेरी जो डिटेल्ड वन शॉट है उसके अंदर मैंने न्यूमेरिकल्स कवर करे हैं, इन न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करनी है। इवनिंग में आपको करना है Indian Eco का chapter employment, detailed one shot से कर लेना, साथ साथ में एमसीक्यू। दोबारा बोल रही हूँ, हमें Indian Eco के लिए एनसीईआरटी की रिक्वायरमेंट है, मैक्रो के लिए एनसीईआरटी रीड करने की जरूरत नहीं है, एमसीक्यूज और वन शॉट से काम बन जाएगा। 29 फरवरी को क्या करोगे, मॉर्निंग के अंदर करना है आपको chapter number 8 short run equilibrium output, और इस चैप्टर के एमसीक्यूज करने और सबसे इंपॉर्टेंट इस चैप्टर के अंदर बहुत सारे न्यूमेरिकल है। अगर मेरी प्लेलिस्ट आप फॉलो कर रहे हो डिटेल्ड वन शॉट्स वाली, तो सबसे पहले मैंने इस चैप्टर को दो पार्ट्स के अंदर कराया है। एक पार्ट के अंदर मैंने आपको इस चैप्टर की पूरी थ्योरी कवर करवाई है, दूसरे पार्ट के अंदर हम लोगों ने इस चैप्टर के सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चन करे। बाकी चैप्टर्स के आपको वन शॉट्स मिलेंगे, ये चैप्टर मैंने दो पार्ट्स में कराया है। तो ये न्यूमेरिकल प्लीज बहुत अच्छे से करना, इस चैप्टर से 100% न्यूमेरिकल क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाना है। इवनिंग में आपको करना है लास्ट चैप्टर इस यूनिट का, chapter number 9 problem of deficient demand and excess demand, साथ में एमसीक्यूज प्रैक्टिस करोगे, बैक क्वेश्चंस लगाओगे। बैक क्वेश्चंस याद रखना इस चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट है, चैप्टर नंबर 8 के शॉर्ट रन इक्विलिब्रियम आउटपुट के। समझ में आया? तो ये 29 तक का जो Time Table है ये मैथ्स वालों को भी सेम फॉलो करना है, ये Physical Education वालों को भी सेम फॉलो करना है। अब हमारा Time Table चेंज हो जाता है फर्स्ट से, ठीक है। तो हमारे पास में दो कैटेगरी के बच्चे हैं, मैथ्स वाले और Physical Education वाले। सबसे पहले मैथ्स वालों की बात करते हैं, इनका पेपर पहले, देन हम पीई वालों पर आएंगे। तो देखो सबसे पहले मैथ्स वालों की बात करते हैं। मैथ्स वालों को फर्स्ट से लेकर एट्थ तक 8 दिन आपको इको की बुक को बंद कर देना है, टच भी नहीं करना, खोल के वही नहीं देखना, आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करनी है, मैथ्स करनी है, मैथ्स में एस करना है। इनफैक्ट अगर आप चाहो तो फर्स्ट से पहले भी जब जब आपको टाइम मिल रहा है आप थोड़ा थोड़ा सा मैथ्स पढ़ सकते हो, बहुत आराम से कर सकते हो। फर्स्ट से एट तक आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, मैथ्स पढ़नी है। समझ में आया? नाइन्थ को आप पेपर देकर आओगे आराम से, सो रात को जागोगे, इवनिंग के अंदर 7-8 बजे आप कर सकते हो। यार जो भी आपका पेंडिंग रह गया पीछे वाले Time Table के अंदर, आपको लग रहा है इस चैप्टर को हमने कच्चा कच्चा ही प्रिपेयर करा है, उस चैप्टर को आप पक्का कर सकते हो, ताकि आप कॉन्फिडेंट फील करो कि यार यहां तक का Time Table नेहा मैम ने जैसे जैसे बोला था हमने सीरियसली फॉलो करा है। तो जिन भी चैप्टर्स में आपको लग रहा है आप लेस कॉन्फिडेंट हो, जो भी आपके पेंडिंग चैप्टर्स है वो आप नाइन्थ की इवनिंग में निपटा सकते हो, ताकि टेंथ से फ्रेश स्टार्ट करें। अब टेंथ की मॉर्निंग में आपको करना है Indian Eco का एक बहुत ही छोटा सा चैप्टर है एनवायरमेंट, साथ साथ में एनसीईआरटी रीडिंग लगा लेना, एमसीक्यूज मैंने बोला है करने ही है कंपलसरी अगर पूरे नंबर लाने हैं। इवनिंग में करोगे आप गवर्नमेंट बजट मैक्रो का, इसके लिए एनसीईआरटी रीड नहीं करनी, बस साथ में एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर लेना। इलेवेंथ को आपको मॉर्निंग में करना है Indian Eco का last chapter developmental experiences of India and its neighbours, बोले तो इंडिया, चाइना एंड पाकिस्तान।
इस चैप्टर के लिए मैं पहले कह रही हूँ डिटेल वीडियो देखना। इनफैक्ट अगर डिटेल वीडियो देख भी लिया आपने, पूरा चैप्टर पढ़ भी लिया ना, तो एक बार जो शॉर्ट वीडियोस है ना थर्टी मिनट्स वाली, वहां से ये चैप्टर दोबारा रिवाइज करना, क्योंकि इस चैप्टर से बहुत सारे एमसीक्यूज एग्जाम में पूछे जाएंगे, डेट से रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ पर आएंगे, यहाँ से बड़े क्वेश्चंस भी बन सकते हैं, तो अच्छा खासा वेटेज है इस चैप्टर को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना। इवनिंग में करना है आपको चैप्टर फॉरेन एक्सचेंज रेट, ठीक है। तो ये दो चैप्टर्स अच्छे से करना, एक तो गवर्नमेंट बजट सीधा ये अकेला चैप्टर आपको छह नंबर दिलवाएगा, और एक ये India China Pakistan important chapter है, हर तरह के क्वेश्चंस यहां से पूछे जाएंगे। ट्वेल्थ को आप करोगे मैक्रो का last chapter balance of payments. दिन के अंदर आप क्या करोगे, दिन में ये जो चैप्टर था ना इंडिया चाइना पाकिस्तान, इसे रिवाइज कर लेना। पहले दिन आपने डिटेल्ड वन शॉट से पढ़ रखा है, दूसरे दिन आप शॉर्ट वीडियो से पढ़ सकते हो, एनसीईआरटी रीड कर सकते हो, एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर सकते हो। समझ में आ गया? इवनिंग में आपको क्या करना है, Indian Eco का chapter number one to four revise करना है। तो रिवीजन के लिए मैंने बता दिया, रिवीजन के लिए मैंने छोटी वीडियोस बना रखी हैं। Indian Eco की प्लेलिस्ट का नाम है टेन डे स्ट्रेटेजी करके है, मैक्रो के लिए है ट्वेल्व डे स्ट्रेटेजी, उसमें तीस से चालीस मिनट में हर चैप्टर कवर है। तो इंडियन के चैप्टर नंबर वन टू फोर मतलब न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी तक का आपको अच्छे से रिविजन कर लेना है। समझ में आ गया? आगे क्या करेंगे हमारे मैथ्स वाले, थर्टींथ को आपको बची खुची इंडियन रिवाइज करनी है, सबसे पहले फोर्थ चैप्टर के बाद वाली, और मैक्रो की यूनिट वन आपको रिवाइज करनी है, नेशनल इनकम आपको रिवाइज करना है। कैसे करोगे, जितने एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कर सकते हो उतना एक्स्ट्रा क्वेश्चन करो, कि हर मेथड के पांच पांच छह छह एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आप करते जा रहे हो। अगर आप नेट पे डालोगे पिछले साल का इको का आपका क्वेश्चन पेपर आ जाएगा, वहां से आप पीवाईक्यूज कर सकते हो। मैं आपको और क्वेश्चंस प्रोवाइड करूंगी, वो जो फिफ्थ नंबर वाली वीडियो है उसमें मैंने दस एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करा रखे हैं, वो आप कर सकते हो। मेरी पिछले साल की प्लेलिस्ट में चल जाओ, वहां पर आपको नेशनल इनकम के बहुत सारे पीवाईक्यूज मिलेंगे, वहां से आप कर सकते हो। तो प्रॉपर रिवीजन करना है यहां पर आपको न्यूमेरिकल का। फोर्टीन्थ को आपको बची कुची मैक्रो रिवाइज करनी है। जब आप बची कुची मैक्रो रिवाइज कर रहे हो तो थ्योरी वाले चैप्टर्स आप आराम से वन शॉट जो वीडियोज है, शॉर्ट वाली वीडियोज है, उनसे कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो यूनिट थ्री है determination of income and employment, जिसमें एडीएस वाला चैप्टर है, शॉर्ट रन वाला चैप्टर है, deficient demand and excess demand वाला चैप्टर है, इस चैप्टर के जितने एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कर सकते हो उतने एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना। आपकी बुक के अंदर बहुत सारे बैक क्वेश्चंस दे रखे हैं, उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना। मेरी प्लेलिस्ट के अंदर मैंने करा रखे हैं, प्रीवियस ईयर की प्लेलिस्ट से उठा उठा के क्वेश्चंस करो, अच्छे से तैयारी करनी है। समझ में आया? तो ये टाइम टेबल है मैथ्स वालों का फोर्टीन्थ तक का। सबसे पहले समझ में आया? अब हम Physical Education वालों की बात करते हैं, उनका फोर्टीन तक का टाइम टेबल डिस्कस करते हैं। देन फिफ्टीन, सिक्सटीन और सेवनटीन को क्या करना है, वो दोनों कैटेगरीज के बच्चों का टाइम टेबल सेम है, वो लास्ट में डिस्कस करेंगे। अब हम लोग बात कर लेते हैं Physical Education वालों की। तो देखो Physical Education वालों, फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक आपका Time Table मैंने ऐसे सेट करा है कि इको थोड़ा थोड़ा और थोड़ा थोड़ा आप साथ में Physical Education कर सको। उसके बाद में सिक्स्थ से लेकर इलेवन तक, छः सात आठ नौ दस ग्यारह, छह दिन है हमारे पास में, छह दिन आप सिर्फ और सिर्फ Physical Education करोगे, इको की बुक को टच भी नहीं करना। तो फर्स्ट को आपको क्या करना है, मॉर्निंग में छोटा सा चैप्टर है एनवायरमेंट, साथ साथ में एमसीक्यूज आपको लगाने हैं। एनसीईआरटी रीड करने का मन करता है तो करो, अदरवाइज मेरे लेक्चर सफिशियंट है। सेकंड को आपको करना है India China Pakistan, detailed one shot से आपको ये चैप्टर पढ़ना है, साथ साथ में एमसीक्यूज करने हैं। चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे डिटेल में देखना, इनफैक्ट इसका साथ साथ में रिवीजन भी करते जाना। थर्ड को आपको करना है मैक्रो का चैप्टर गवर्नमेंट बजट, ये आप मेरे लेक्चर्स से कर सकते हो। साथ साथ में आपको एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करनी है। अब यहाँ पर आप देख रहे हो मैंने इको का सिर्फ एक एक चैप्टर ही सेट करा है ताकि बचे कुछ दिन आप अपना जो रेस्ट ऑफ द डे है उसके अंदर Physical Education भी प्रिपेयर कर सको। तो अपने हिसाब से कर लेना कि सुबह इको कर ली तो दिन में शाम को आपने Physical Education कर लिया, सुबह Physical Education कर लिया, दिन में Physical Education कर लिया, शाम को बैठकर आपने इंडियन इको प्रिपेयर कर ली। इस तरह से स्ट्रिक्टली Time Table को फॉलो करना है। फोर्थ को आपको करना है मैक्रो का फॉरेन एक्सचेंज रेट। फिफ्थ को आपको करना है मैक्रो का last chapter balance of payments, बाकी टाइम आप Physical Education करो। अब सिक्स से इलेवन तक मैक्रो को आपको टच भी नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ Physical Education प्रिपेयर करना है। ट्वेल्थ को आप पीई का पेपर देकर आओगे, आराम से रेस्ट करो। शाम को आपको क्या करना है, ये जो इंडिया चाइना पाकिस्तान वाला चैप्टर पढ़ा था, इस चैप्टर को आप प्रॉपरली रिवाइज करोगे। रिवाइज करने के लिए मैंने थर्टी मिनट्स की वीडियो बना रखी है, उस वीडियो से आप आराम से रिवाइज कर सकते हो। और साथ साथ में ये जो फॉरेन एक्सचेंज रेट चैप्टर है इसका प्रॉपरली रिवीजन कर लेना शॉर्ट वीडियो से। आपको मैक्रो की 12 डेज वाली प्लेलिस्ट मिल जाएगी, इंडियन इको की 10 डेज स्ट्रेटेजी करके प्लेलिस्ट मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहां पर शॉर्ट वीडियोस है, वहां से आप रिविजन कर सकते हो। समझ में आ गया? अब थर्टींथ को क्या करना है, Physical Education वालों को आपको पूरी की पूरी इंडियन रिवाइज करनी है, शॉर्ट वीडियो से आप रिवाइज कर सकते हो। फोर्टींथ को आपको पूरी की पूरी मैक्रो रिवाइज करनी है, और जब आप मैक्रो रिवाइज कर रहे हो मेक श्योर करना कि यूनिट वन के न्यूमेरिकल क्वेश्चंस की आप अच्छे से प्रैक्टिस करो, यूनिट थ्री के न्यूमेरिकल क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस अच्छे से करो। और न्यूमेरिकल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कहाँ से करोगे तो उसके लिए आपको प्लेलिस्ट के अंदर भी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस की वीडियो मिल जाएगी। जैसे यूनिट थ्री के अंदर आपको मेरी सेपरेट वीडियो मिलेगी जिसमें मैंने न्यूमेरिकल क्वेश्चंस कराए हैं शॉर्ट रन वाले चैप्टर की। यूनिट वन के लिए जो मेरी फोर्थ वीडियो है उसके अंदर हम लोगों ने न्यूमेरिकल क्वेश्चंस करे हैं। फिफ्थ वीडियो में मैंने आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कराए हैं और नई वीडियोस भी दे दूंगी, मर्ज करके भी प्रोवाइड कर दूंगी। इनफैक्ट प्रीवियस ईयर की प्लेलिस्ट से भी आप बहुत सारे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की वीडियोस निकाल सकते हो, वहां से भी आप पढ़ सकते हो। समझ में आया? तो ये फोर्टीन तक का Time Table हो गया हमारा मैथ्स और पीई दोनों बच्चों का। अब आगे हमें क्या करना है, फिफ्टींथ को आपको करना है सीबीएसई का सैंपल पेपर सॉल्व। सीबीएसई के दो सैंपल पेपर्स है, एक पहले आया था शुरुआत में, एक अभी रिसेंटली आया था। दोनों सैंपल पेपर सॉल्व करने हैं।
उसके अलावा मैं ये कहती हूँ प्रॉपरली आप रिवीजन करो, और वही ये पूरे में से पूरे लेकर आने हैं तो मन करता है तो दो तीन सैंपल पेपर्स और लगा लेना, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर लेना अगर सैंपल पेपर्स नहीं है। सैंपल पेपर है ओसवाल के तो बहुत अच्छी बात है, दो तीन सैंपल पेपर्स लगाना, लेकिन जब सैंपल पेपर्स लगा रहे हो ये मेक श्योर करना कि आपको एक साथ बैठकर पूरा पेपर सॉल्व करना है जैसे एग्जाम में करके आओगे, प्लस टाइम लिमिट आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करनी है, प्रेजेंटेशन आपका प्रॉपर होना चाहिए जैसा आप एग्जैक्टली एग्जाम में करके आने वाले हो। तो फिफ्टींथ को ये सारा रिवीजन वाला काम हो गया। सिक्सटींथ को आपको अच्छे से Indian Eco रिवाइज करनी है, एक किताब रिवाइज करनी है, शाम को मैं आपका Indian Eco का टेस्ट लूंगी। सेम ऐसे ही सेवनटींथ को आपको मैक्रो रिवाइज करनी है, मैक्रो का मैं आपका टेस्ट लूंगी। प्लस ये जो लास्ट के दो तीन दिन है, इन दिन के अंदर आपको क्या क्या करना है, तो देखो मैक्रो के अंदर टेबल्स और कर्व सबसे इंपॉर्टेंट है, स्पेशली यूनिट थ्री के अंदर बहुत सारे टेबल्स और कर्व्स हैं, हमारे फॉरेन एक्सचेंज रेट वाले चैप्टर के अंदर बहुत सारे कर्व्स हैं। इन कर्व्स की अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, एक कॉपी लो, उसके अंदर सारे के सारे टेबल्स बनाते जाओ, सारे के सारे कर्व्स की एक साथ प्रैक्टिस करते जाना। मैक्रो के अंदर सारे फॉर्मूलाज को अच्छे से रिवाइज करना है, स्पेशली यूनिट वन और थ्री के अंदर फॉर्मूलाज हैं, फॉर्मूलाज को अच्छे से रिवाइज करो, एक पेपर पर सारे फॉर्मूलाज लिख लो, उन्हें बार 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 रिवाइज करो, कमरे के अंदर चिपका दो वो फॉर्मूला वाली शीट ताकि बार बार आप देखते रहो, तो एक बार मतलब दिमाग में रहेंगे, एग्जाम में भूलने के चांसेस नहीं होंगे। Indian Eco के अंदर आपको डेट्स अच्छे से प्रिपेयर करनी है, मेरा नाम डालना यूट्यूब पर और Indian Eco डेट्स लिख देना तो आपको मेरी डेट्स वाली वीडियो भी मिल जाएगी, मैं नई वीडियो भी दे दूंगी, उसके अंदर से सारी डेट्स एक बार रिवाइज करना। स्पेशली जो लास्ट चैप्टर है इंडिया चाइना पाकिस्तान, यहाँ से क्वेश्चन आएगा डेट्स के अकॉर्डिंग कि चीजों को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करो, तो डेट्स रिवाइज करनी है। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है आपको यूट्यूब पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे, उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को अच्छे से प्रैक्टिस करो, उनके लिखने की प्रैक्टिस भी करना कि किस तरह से आंसर्स अटेम्प्ट करने हैं, जो questions previous year board exams में पूछे गए हैं। प्रेजेंटेशन पर प्रॉपर फोकस रखना है, आंसर राइटिंग किस तरह से करनी है। एम्प्लॉयमेंट चैप्टर से क्वेश्चन बनता है डाटा एनालिसिस वाला, उस तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो कि डेटा याद नहीं रखना है, डेटा आपको एग्जाम के अंदर गिवन होगा, उस डेटा को समझकर उस डेटा के पीछे का आपको रीजन लिखना है। ये सारी चीजें हैं जो आपको लास्ट के टू डेज के अंदर करनी है। तो ये मैंने आपको दे दिया एक प्रॉपर Time Table कि किस तरह से इन 24 डेज के अंदर आप इको भी प्रिपेयर कर सकते हो, आप Physical Education भी प्रिपेयर कर सकते हो, अगर मैथ्स है तो आप मैथ्स भी प्रिपेयर कर सकते हो। Proper day wise time table दिया है। अब ये सिर्फ आप पर डिपेंड करता है, अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ में इस Time Table को फॉलो करते हो तो आप इको में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। अदरवाइज बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जो बोलते हैं मैम चार दिन रह गए, चार दिन का Time Table दे दो, मैम दो दिन रह गए, दो दिन का Time Table दे दो। ऐसे टाइम टेबल्स मैं बहुत सारे दे सकती हूँ, बट वही है जो 24 डेज में आप कर सकते हो वो काम आप दो दिन में नहीं कर सकते। तो इस Time Table को एकदम कंसिस्टेंसी के साथ में आपको फॉलो करना है। सब मुझे कमेंट्स में लिखेंगे कि मैम हम इस Time Table को कंसिस्टेंसी के साथ में फॉलो करने वाले हैं and we are going to score 80 on 80 in economics. So I will see you in the next class. Bye bye.